Hi friends, welcome back to my YouTube channel Vishal Pandey education. Friends, हमने लास्ट वीडियो में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में डिस्कस किया था। आज हम डिस्कशन करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के बारे में। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका हम पहचान देखेंगे कि कैसे पहचानेंगे कि presentperfectcontinuoustense है। तो बिना देर के हुए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हमने पहचान में लिखा है, जिस वाक्य के अंत में समय के साथ रहा है, रही है, रहे हैं आदि आए तो क्या होता है फ्रेंड्स, वो presentperfectcontinuoustense आपका हो जाता है। आपको याद होगा फ्रेंड्स, हमने डिस्कस किया था प्रेजेंट continuous tense के बारे में जब, तो हमने उसमें बताया था कि जिस वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं आदि आएगा वो क्या हो जाएगा आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस। लेकिन समय के साथ अगर यदि आता है रहा है, रही है, रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखिएगा फ्रेंड्स कि समय के साथ अगर आता है रहा है, रही है, रहे हैं, तब हम किसका यूज़, तब कौन सा टेंस हो जाएगा आपका वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। और केवल रहा है, रही है, मतलब समय के साथ नहीं है, तब क्या करेंगे उसको आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस के रूल से बनाएंगे। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। ये कुछ टर्म हमने लिख दिए हैं जो कि आपको ट्रांसलेशन में हेल्प करेंगे फ्रेंड्स। इसमें जैसे अगर आपको तीन बजे कहीं दिखता है तो उसका ट्रांसलेशन आप क्या करोगे, थ्री ओ क्लाक, सवा तीन दिखता है तो आप क्वार्टर पास्ट थ्री लिखोगे, साढ़े तीन दिखता है तो हाफ पास्ट थ्री, पौने तीन तो क्वार्टर टू थ्री। कहने का मतलब थोड़ा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, सवा तीन को क्वार्टर पास्ट थ्री और पौने तीन को क्वार्टर, तीन बजने में दस मिनट को टेन टू थ्री बोलते हैं, आधा घंटा को हाफ एन आवर, डेढ़ घंटा को वन एंड हाफ आवर, तीन बजकर दस मिनट को टेन पास्ट थ्री बोलते हैं। तो ये था कुछ टर्म्स फ्रेंड जो कि हम ट्रांसलेशन करेंगे तो वहाँ पे इसका यूज़ होगा, इसलिए हमने पहले ही डिस्कस कर लिया इसके बारे में। फिर आगे बढ़ते हैं, हमने लिखा है फ्रेंड्स कि सिंस और फार का यूज़ कब करते हैं। तो सिंस का यूज निश्चित समय के लिए करते हैं और फार का यूज अनिश्चित समय के लिए करते हैं। मतलब अगर कोई भी समय फिक्स है तो उसके सम, उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंस का यूज, और कोई भी समय अगर अनिश्चित है तो उसके लिए हम फॉर का यूज़ करेंगे। तो सिंस और फॉर का यूज़ हो गया फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं, यूज़ ऑफ फॉर। इसमें फ्रेंड्स आपका ट्वेंटी मिनट्स जैसे दिया हुआ है, तो ट्वेंटी मिनट्स कौन सा ट्वेंटी मिनट्स है हमें कुछ कंफर्म नहीं है। ट्वेंटी मिनट्स तो हैं बट कौन सा ट्वेंटी मिनट है फिक्स नहीं है, निश्चित नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे फॉर का यूज़ करेंगे। थ्री डेज़ आपका आता है तो थ्री डेज़ में भी कौन सा थ्री डेज़ है, वीक का फर्स्ट थ्री डेज़ है कि वीक का लास्ट थ्री डेज़ है, मतलब कि कौन सा थ्री डेज़ है हमें कंफर्म नहीं है, फिक्स नहीं है, निश्चित नहीं है, तो हम कहेंगे इसके साथ ये अनिश्चित है तो इसके साथ फॉर का यूज़ करेंगे। ऐसे ही आपका सिक्स मंथ है, सिक्स मंथ कौन सा सिक्स मंथ कुछ कंफर्म नहीं है, फिक्स नहीं है, अनिश्चित है, इसलिए फॉर का यूज़ करेंगे। फोर इयर्स में भी जैसे कि अगर हम कह दें तो दो हज़ार छः से दो हज़ार दस तक का आपका चार साल हो जाएगा, या फिर 2004 से 2014 तक का हो जाएगा, 2010 से 2014 तक का हो जाएगा चार साल, या फिर 2014 से 2018 तक का भी चार साल हो सकता है। तो कौन सा चार साल है ये कंफर्म नहीं है, फिक्स नहीं है, अनिश्चित है, इसलिए हम फॉर का यूज़ करेंगे। टू सेंचुरीज़ में भी वही बात है फ्रेंड्स, कौन से 200 साल हैं कुछ निश्चित नहीं है, अनिश्चित है, इसलिए यहाँ पे फॉर का यूज़ करेंगे। सिंस की बात करते हैं फ्रेंड, तो सिंस में देखिए आपका समय जो दिया होगा वो निश्चित किया होगा। यहाँ पे नाइन ए एम दिया हुआ है तो मतलब सुबह का नौ बजा है, तो यहाँ पे निश्चित समय है तो सिंस का यूज़ करेंगे। मंडे दिया हुआ है तो मंडे भी निश्चित है कि सोमवार है, कौन सा हफ्ता का कौन सा दिन है, वीक का कौन सा डे है आपका, मंडे है, तो मंडे भी आपका निश्चित है, इसलिए हम सिंस का यूज़ करेंगे। जनवरी में चलते हैं तो जनवरी भी आपका निश्चित है तो इसलिए हम सिंस का यूज़। 1997 कौन सा ईयर है तो 1997 या 1500 यहाँ पे लिखा है नीचे 1500, तो दोनों ईयर कंफर्म है, फिक्स है, निश्चित है, इसके लिए हम सिंस का यूज़ करेंगे फ्रेंड्स। तो ये हो गया हमारे यूज ऑफ फॉर और यूज ऑफ सिंस, मतलब कहाँ पे सिंस का यूज़ करेंगे और कहाँ पे फॉर का यूज़ करेंगे। अब बढ़ते हैं हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस पे फ्रेंड्स। अफर्मेटिव सेंटेंसेस में हमने रूल लिखा है फ्रेंड्स कि सबसे पहले हम सब्जेक्ट लाते हैं, फिर हैज़ बीन have been लाते हैं, मतलब कि सब्जेक्ट के according has been have been आएगा फ्रेंड्स, कि अगर सिंगुलर है तो हैज़ बीन सब्जेक्ट और सब्जेक्ट प्लूरल है तो have been आएगा। फिर लिखा है रूल कि verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G add कर देंगे, फिर ऑब्जेक्ट लाएंगे, फिर अदर्स लाएंगे, फिर सिंस या फॉर का यूज़ करते हैं, फिर टाइम का यूज़ करते हैं। तो एग्जाम्पल से समझते हैं फ्रेंड्स। वह दस मिनट से चाय पी रहा है, तो इसमें सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, और ही के साथ हमें पता है कि हैज़ का यूज़ करते हैं तो इसलिए हम हैज़ बीन का यूज़ करेंगे, चूँकि सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है तो ही हैज़ बीन हो गया। फिर verb की फर्स्ट फॉर्म में हम I N G का यूज़ करेंगे, तो टेक का फर्स्ट फॉर्म टेक होता है और इसमें I N G add करेंगे तो टेकिंग हो गया। फिर हम ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे फ्रेंड्स, तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमारा क्या है, टी है, तो टी ला दिया हमने। फिर उसके बाद अदर्स आएगा, तो अदर्स चूँकि कुछ नहीं है तो अदर्स की अदर्स नहीं लाएंगे। फिर हम सिंस या फार का यूज़ करेंगे, तो सिंस या फार लाने से पहले हमको देखना पड़ेगा कि समय जो दिया है वो निश्चित है या अनिश्चित है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स दिया हुआ है दस मिनट, तो दस मिनट कौन सा है हमें कुछ कंफर्म नहीं है, मतलब अनिश्चित है ये। तो अनिश्चित के लिए हमने अभी ऊपर डिस्कस किया कि फॉर का यूज़ करते हैं, तो हम कह देंगे इसको फॉर टेन मिनट्स। इस तरह से इसका ट्रांसलेशन हो गया friends, he has been taking tea for ten minutes. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा हमारा अगला एग्जाम्पल है, ये लड़के दस बजे से क्रिकेट खेल रहे हैं। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लाएंगे, तो सब्जेक्ट हमारा these boys हो गया। फिर चूंकि these boys हमारा सब्जेक्ट जो है वो प्लूरल है तो हम हैव का यूज़ करेंगे, तो have been हो गया। मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम हैज़ बीन have been लाते हैं, तो सब्जेक्ट हमारा प्लूरल था तो हमने have been लाया। फिर verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G add कर देते हैं तो हमारा प्लेइंग हो गया। फिर क्या खेल रहा है तो क्रिकेट, तो ऑब्जेक्ट ला दिया हमने।
फिर अदर्स, तो अदर्स चूँकि कुछ भी नहीं है तो अदर्स नहीं लाएंगे। फिर सिंस या फॉर में से पहले देखना पड़ेगा कि जो समय दिया हुआ है वो निश्चित है या अनिश्चित है। तो चूँकि दस बजे, तो दस बजे क्या है फ्रेंड्स, टाइम फिक्स कर दिया है कि दस बजे, तो दस बजे यहाँ पे क्या हो गया फ्रेंड्स, निश्चित, इसलिए हम सिंस का यूज़ करेंगे तो हो जाएगा सिंस टेन ओ क्लाक। इस तरह से इसका ट्रांसलेशन हो जाएगा friend, these boys have been playing cricket since ten o'clock. फिर लास्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं अफर्मेटिव के। तो दिया हुआ है फ्रेंड्स, मैं एक साल से दिल्ली में रह रहा हूँ। सबसे पहले हम सब्जेक्ट लाएंगे तो आई हो गया। फिर हमें पता है कि आई के साथ हम हैज़ हैव में से कौन सा यूज़ करते हैं, हैव यूज़ करते हैं, तो हैव बीन आपका हो गया। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लाएंगे तो लिविंग हो गया। उसके बाद चूँकि ऑब्जेक्ट नहीं है तो अदर्स ला देंगे तो इन दिल्ली आपका अदर्स हो गया। फिर सिंस या फॉर में से अब क्या लाएंगे, तो पहले हमको समय देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक साल दिया हुआ है फ्रेंड्स, तो एक साल हमारा फिक्स नहीं है, मतलब निश्चित नहीं है, अनिश्चित है। कौन सा एक साल है हमें कुछ नहीं पता, तो इसके लिए हम फॉर का यूज़ करते हैं। तो फॉर ला दिया, फिर वन ईयर। इस तरह से इसका ट्रांसलेशन हो गया friends, I have been living in Delhi for one year. तो इस तरह से हमारा फ्रेंड्स अफर्मेटिव ख़त्म हुआ। कल हम निगेटिव सेंटेंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर से करिएगा फ्रेंड्स। कमेंट बॉक्स में कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा। और मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, इसी के पार्ट टू मतलब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का पार्ट टू के साथ मिलेंगे, जिसमें हम आगे डिस्कस करेंगे निगेटिव सेंटेंसेस के बारे में और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के बारे में। Thanks for watching my videos friends.